नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। तो साथियों, आज हम परीक्षाओं के महत्व को देखते हुए, चाहे railway की परीक्षा हो, चाहे SSC की परीक्षा हो, चाहे कोई टीचिंग एग्जाम हो, चाहे किसी भी स्टेट का एग्जाम हो, तो ये जो एडवांस वाला पार्ट है, जैसे mensuration हो गया, ज्योमेट्री हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, तो ये जो पोर्शन है वो बहुत ज़्यादा आता है और SSC में तो भर भर के पोर्शन ही आता है। तो उसी को देखते हुए अब मैं सारे के सारे जितने भी mensuration के फॉर्मूले हैं उसका Part 1 लेकर आया हूँ। इसी प्रकार से मैं आगे लेके चलता रहूँगा, सारे चीज़ें बताऊँगा। अगर इस बार एक बार को इसको समझ लेते हो तो आप जीवन भर इसको भूलोगे नहीं। रीज़न क्या है भाई, mensuration हो गया, एडवांस जितना भी पोर्शन है वो सिर्फ फॉर्मूले बेस्ड है। अगर एक बार फॉर्मूले समझ लो, अगर आप कहोगे तो मैं इसकी पूरी की पूरी मतलब आपको सवाल भी करा दूंगा इसके, ठीक है साथियों। तो पहले इस फॉर्मूले बताता हूँ मैं आपको ए टू जेड, ठीक है साथियों, समझो। आओ चलते हैं फॉर्मूलों पे। तो देखो mensuration का ये Part 1 है। अब इसी प्रकार से अगर आप इसको प्रयास करोगे, मेरे को अप्रिशिएट करोगे, तो मैं अगले पार्ट पोर्शन भी लेके आऊँगा। तो सबसे पहले ट्रायंगल की बात करते हैं। ट्रायंगल क्या होता है, देखो ये मतलब तीन भुजाओं से घिरा हुआ कोई भी पॉलीगन, उसे क्या कहते हैं, बहुभुज, उसे क्या कहते हैं, तुम्हारा त्रिभुज कहते हैं। तो इसकी कंडीशन क्या बनती है, देखो ए बी सी, ठीक है, वर्टिसेस पे भुजा मतलब पड़ गई, ए के सामने ए, बी के सामने बी और सी के सामने सी। कंडीशन दो होती है। एक कंडीशन होती है दो भुजाओं का योग अगर तीसरी भुजा से बड़ा है तो क्या बनाता है, तो भी वो ट्रायंगल का शेप देगा, और दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा से छोटा है तो भी वो ट्रायंगल बनाएगा। तो पहली कंडीशन देखा बताता हूँ तुमको कैसे। जैसे मान लो कि ए प्लस बी अगर दोनों ने मिलकर ये क्या बना दिया, ग्रेटर देन सी है, या B plus C greater than किसके है, ग्रेटर देन किसके है, ए के, तब भी बनाएगा ये। और सी प्लस ए अगर ये ग्रेटर है किससे, बी से, तब भी क्या बनाएगा, ये ट्रायंगल का निर्माण करेगा, ठीक है। एक कंडीशन तो ये। जब दूसरी कंडीशन दिखाऊंगा आपको, सेकंड कंडीशन क्या है, अगर A difference B, A difference B, इससे छोटा है किससे, सी से। तीसरी दूसरी कंडीशन बी माइनस सी छोटा है किससे, ए से, और, अ, सी माइनस ए छोटा है किससे, बी से। तो ये भी कंडीशन में क्या ट्रायंगल की शेप बनाएगी। अब आओ चलते हैं सीधे, अ, फॉर्मूले पर। देखो पहला formula मैं आपको बताता हूँ, ये क्या है, स्केलियन ट्रायंगल। क्या बोलते हैं इसको, विषमबाहु त्रिभुज, जिसकी सारी भुजाएं आपस में क्या हों, अलग अलग हों, कोई भी भुजा समान ना हो एक दूसरे के, ठीक है। तो कोण ए मतलब भुजा ए मतलब जैसे कोण ए मतलब कोण भी अलग अलग होंगे, जब भुजाएं अलग हैं तो कोण होंगे अलग अलग, सारे के सारे कोण अलग हैं। अब देखो ए बी सी तीन भुजाएं हैं, लंबाइयां हैं। इसका सबसे पहले अर्धवृत्त निकालते हैं, अर्ध परिमाप एस क्या होती है, अर्ध परिमाप, सेमी पेरीमीटर बेचते हैं। A plus B plus C क्या क्या कर दो, बट्टा टू कर दो, ये सेमी पेरीमीटर होती है। और इसका जो formula निकालते हैं, इसका area निकालने का formula होता है, जो area ऑफ स्केलिन ट्रायंगल, वो क्या होता है, अंडर रूट में एस S minus A, S minus B और एस माइनस सी। इससे ही सारे फॉर्मूलों का निर्माण होता है। जितने भी ट्रायंगल के फॉर्मूले होंगे सारे का इससे निर्माण होता है। तो अगले फॉर्मूले पे आते हैं अपन। देखो अगला फॉर्मूला है आइसोस्केलियन ट्रायंगल, या इसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। जैसे ये बन रहा है, आपको मालूम है ऐसे बन रहा है ये, तो ये भुजा इसके बराबर होगी, लेकिन ये भुजा क्या होगी, ये डिफरेंस होगी, इससे डिफरेंट हो जाएगी। तो ए ए मान लो, इसको बी मान लो, तो B by two, B by two, ये बताओ क्या हो जाएगा, 90 डिग्री। भाई 90 डिग्री बन गया कि नहीं बन गया ये? जब 90 डिग्री लगाओगे तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी। तो area जो होगा इसका area निकल के आता है, अगर ऊपर वाले में अगर ये सारी कंडीशन लगा दोगे तो area निकल के आता है B by four under root four square minus B square. क्योंकि प्रूफ नहीं कर पाऊंगा इसमें, प्रूफ करूंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा ये। अगला देखो हाइट जो निकलती है इसकी हाइट, अगर यहाँ पर देखो जो बी बाई फोर था, अगर यहीं पर लगाओगे इसका करके इसमें पाइथागोरस लगाओगे तो क्या हो जाएगा, under root A square minus B by two का होल स्क्वायर। तो वन बाई टू तो बाहर निकल आएगा, अंदर क्या बचेगा, देखो ये फॉर्मूले और इस फॉर्मूले में कोई अंतर नहीं है, four A square minus B square same ही है, ठीक है, लेकिन इसमें बी बाई फोर है, इसमें क्या है वन बाई टू है, बस इतना फर्क है इसमें। और जो पेरीमीटर होगी, पेरीमीटर कुछ नहीं होती, इसकी बाहर की बाउंड्री होती है किसी भी, अ, शेप की, जो भी शेप पढ़ेंगे ना हम, ये बाउंड्री जो होती है बाहर की वो क्या कहलाती है, पेरीमीटर। तो ए ए टू ए हो गया और B two A plus B, ये बाउंड्री क्या हो जाएगी, टू ए प्लस बी, इसकी पेरीमीटर हो जाएगी, ठीक है साथियों। तो एक फिगर हो गई। अब देखो स-, तुम्हारा इक्विलेटरल ट्रायंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा प्रश्न इसी से आते हैं। समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज की कंडीशन क्या है, अगर देखो सारी भुजाएं अगर बराबर हैं ए ए ए, और क्या है, जब सारी भुजाएं बराबर हैं सारे कोण बराबर होंगे, all side are equal A B C, जब तीनों कोणों का योग कितना होता है हमेशा 180 अंश, ठीक है। लेकिन इसमें कंडीशन क्या है, कोण ए कोण बी कोण सी बराबर कितना है, साठ साठ डिग्री होगा, तभी तो 180 अंश हो जाएगा। अगर पहले वाले में जो हीरो formula बताया था मैंने स्केलन ट्रायंगल का, अगर उसमें लगा देंगे तो area आ जाएगा तुम्हारा बन के root three by four A square, और हाइट आती है रूट थ्री बाई ए, और पेरीमीटर जब समान ही है बाउंड्री तो पेरीमीटर क्या आ जाएगी थ्री ए, ठीक है। आगे आओ, अब देखो समकोण त्रिभुज मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। जैसे समकोण त्रिभुज राइट एंगल ट्रायंगल होता क्या है, इसमें जो area निकलता है, area जो होता है हाफ आधा बेस आधार इंटू ऊंचाई से निकलता है ये, और ये लंब होता है, ये आधार होता है और ये कर्ण होता है, ठीक है। ये बेस बोलते हैं, इसे परपेंडिकुलर बोलते हैं, इसे हाइपोटेनस बोलते हैं। तो क्या होता है हाफ बेस इंटू हाइट। इसमें ट्रिपलेट बड़े कमाल की चीज़ है, अगर ट्रिपलेट आपको आते हैं तो आप बहुत जल्दी से चीज़ों को फाइंड कर सकते हैं। देखो ट्रिपलेट थोड़ा सिखा देता हूँ आपको। अगर चीज़ें क्या हैं सम है, जैसे संख्या क्या है सम में दे रखी है, जैसे विषम में सबसे पहले विषम देखो, संख्या अगर विषम है तो आपको ब-, मान लो एन तीन है, मान लो क्या है एन तीन है, कलर चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा इसको, इसमें क्या है, तीन है। अब देखो तीन, अब सबसे पहले इसका क्या करो, स्क्वायर करो, तीन तिया नौ, नौ में से एक घटा दो, नौ में से एक घटाया कितना बचा, आठ, आठ में दो का भाग लगा दो चार, अरे आठ में दो का भाग लगा दो कितना हो जाएगा, चार, और चार में एक जोड़ दो पाँच हो गया। इसी प्रकार देखो पाँच है, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस में से एक, एक, एक घटा दो, पच्चीस में से एक घटाओगे तो कितना बचेगा, ये बारह हो गया, सॉरी बारह, पच्चीस में से घटाओ चौबीस, चौबीस का आधा करो बारह और एक जोड़ो कितना तेरह, अब देखो सात, सत्तू सत्तू उनचास, एक घटाओ अड़तालीस, अड़तालीस में दो का भाग चौबीस और एक जोड़ो पच्चीस, नौ, नौ निम इक्यासी, एक घटाओ चालीस, एक जोड़ो इकतालीस, ग्यारह, ग्यारह में ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक घटाओ एक सौ बीस, आधा करो साठ और एक जोड़ोगे तो इकसठ। तो आप समझ में आ गई, जो विषम वाला इस प्रकार से करोगे और सम वाला देखो एक बार कंडीशन, सम वाले में अगर एन को सबसे पहले आधा कर लो, जैसे चार है, चार को आधा करो सबसे पहले, चार बट्टे मतलब चार को आधा करेंगे दो, दो का स्क्वायर कर दो, दो का क्या कर दो स्क्वायर, दो दूनी चार, चार में इसमें से एक घटा दो तो तीन और उसमें एक जोड़ो तो पाँच। इसी प्रकार छः, छः का स्क्वायर आधा करो, छः का तीन, तीन तीन नौ, नौ में से एक घटाओ, नौ में से एक घटाओ आठ और नौ में एक जोड़ दो तो दस। अब दस को आधा करो सबसे पहले तो दस का आधा पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस में एक घटाओ एक जोड़ो, बारह का आधा करो छः, छः छः छत्तीस, छत्तीस में एक घटाओ एक जोड़ो, चौदह में से एक घटाओ, चौदह में का दो को भाग लगाओ सात, सत्तू सत्तू उनचास, एक घटाओ एक जोड़ो। तो आप समझ में आ गई कि प्लस को कैसे निकालते हो, माइनस को ट्रिपलेट कैसे निकालते हैं। कुछ ट्रिपलेट आपको ध्यान ही रखने पड़ेंगे, तीन चार पाँच का हो गया, पाँच बारह तेरह का हो गया, सात चौबीस पच्चीस का हो गया, नौ इकतालीस, नौ चालीस इकतालीस, ग्यारह साठ इकसठ, ये ज़्यादातर कंडीशन में पूछता है, ठीक है। छः आठ दस भी वाला भी, ठीक है, बारह पैंतीस सैंतीस, ये ट्रिपलेट यूज़ होते हैं। अगर नहीं आ रहे तो मैंने बता दिया कैसे निकलते हैं ये ट्रिपलेट, ठीक है साथियों। आओ आगे चलते हैं। अब अब देखो, देखो अगला कंडीशन है हमारी तुम्हारी आयत, आयत पे आ गई अपन। अब देखो आयत में आमने सामने की भुजाएं, ये वाली भुजा इसके बराबर होगी और ये वाली भुजा इसके बराबर होती है, और अगर बीच में से क्या डाल दूं, विकर्ण डाल दूं तो क्या बन जाएगा, 90 डिग्री, मतलब राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा। तो प्रत्येक कोण कितना होता है, प्रत्येक कोण इसमें 90 डिग्री होता है, ये मालूम होना चाहिए। तो क्षेत्रफल क्या होता है, इसका क्षेत्रफल कुछ नहीं होता, लंबाई इंटू चौड़ाई होती है, एल इंटू बी area होता है। जब डायगोनल निकालेंगे तो इसमें पाइथागोरस से एल स्क्वायर और बी स्क्वायर का क्या हो जाएगा, अंडर रूट तो हो जाएगा, बस ये निकला गया। अगला देखो, अगला क्या है, पेरीमीटर। पेरीमीटर मैंने बताया कुछ नहीं होती, पेरीमीटर सिर्फ जस्ट उसकी बाउंड्री होती है। तो दो बार एल थी, दो बार बी थी, तो दोनों को जोड़ दो, दो बार निकल आएगा, ये हो गई इसकी बाउंड्री। अगला देखो, चारों दीवारों का क्षेत्रफल, कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल हमेशा क्या होता है, दूना एल बी इंटू एच।
और अगर देखो यहाँ से अगर जैसे ये आयत बन रहा है, ठीक है, ये क्या बन रहा है आयत, और इसके चारों ओर क्या बनना है, ये रास्ता बना हुआ है, ठीक है। जब रास्ता बना हुआ है तो अगर रास्ते का क्षेत्रफल पूछता है तो कुछ नहीं करना है, two x under root L plus B तो पढ़ते ही हो, प्लस टू एक्स। अगर बाहर बन रहा है तो, अगर अंदर बन रहा है तो क्या करोगे, अंदर बन रहा है तो बस ये घटा दोगे, बस केवल क्या कर दोगे, माइनस टू एक्स कर दोगे बस, ठीक है। इससे बहुत आसानी हो जाती है। अगला फिगर देखते हैं, अगला देखो, अगला फिगर ये वाला देखो, अगर फिगर इस प्रकार से दे रखा हो, बीचों बीच काट रहा है रास्ता, तो इसमें कंडीशन में क्या शिफ्टिंग कर दो। ये वाली जो फिगर है, ये वाला, ये यहाँ पर ले आया मैं, और ये वाला जो था ये वाला यहाँ पर ले आया, और जो रिमेनिंग है ना ये वाला, इसका area निकाल दो, आपका area निकल के आ जाएगा। आगे देखो स्क्वायर, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्क्वायर प्रॉपर्टी सेम ही होती है लगभग इसकी। स्क्वायर देखो, स्क्वायर क्या होता है, जिसकी सारी भुजाएं बराबर हों, सारी भुजाएं क्या होंगी बराबर। ये क्या होंगे कोण सारे के सारे 90 डिग्री। जब 90 डिग्री होंगे इसमें पाइथागोरस लगाओगे, ए और ए का स्क्वायर करोगे, अंडर रूट टू ए नहीं हो जाएगा। जो इसका देखो सारी भुजाएं क्या हैं बराबर हैं, सारे कोण क्या है 90 डिग्री हैं। क्षेत्रफल क्या आता है, ए लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई ए और चौड़ाई ए, ऊपर घात क्या है एक एक, और गुणा में घातें जुड़ती हैं तो क्या हो जाएगा ये ए स्क्वायर हो जाएगा। दूसरा इसका दूसरा formula क्या होता है विकर्ण के रूप में, हाफ विकर्ण का स्क्वायर, ये भी formula इसका होता है। अगला देखो पेरीमीटर, पेरीमीटर मैंने क्या बताया, बाउंड्री होती है, कुछ नहीं होता पेरीमीटर, तो सारी भुजाओं को जोड़ दो फोर ए हो गया। अब विकर्ण मैंने बताया था, विकर्ण क्या है, इसमें पाइथागोरस लगेगा तो पहले ए स्क्वायर फिर ए स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा two A square, A square है तो बाहर निकलेगा रूट से तो ए हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा सिंपल रूट टू रह जाएगा, रूट टू ए हो जाएगा। अगर देखो area जो मैंने क्या बताया था अभी फाइंड करना हो, जैसे हाफ डायगोनल, डायगोनल क्या था अभी निकल के आया ये रूट टू ए, तो इसको निकालेंगे तो टू हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, तो टू से टू कट जाएगा तो वो भी ए स्क्वायर निकल के आ जाएगा। आगे देखो अगला देखो समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज देखो ये कंडीशन ऐसे इस प्रकार से बनता है ये समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज में क्या है A B parallel to C D, मतलब ए बी किसके समान है, पैरेलल है, समांतर भुजा है सी डी के, ये ध्यान रखो, और बी सी ए डी के पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, ठीक है, ये कंडीशन होती है। एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएं एक दूसरे पर समांतर या बराबर होती हैं, ठीक है। अब इसका देखो क्षेत्रफल निकालना, बस क्षेत्रफल निकाल दो, और क्या है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, आधार इंटू ऊंचाई, बस जो ए बी है उसकी ऊंचाई मान लो एच वन, बी सी है ऊंचाई मान लो एच टू, ऐसे निकल जाता है ये। आगे देखो एक देखो सम चतुर्भुज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। रोम्बस, रोम्बस में क्या है, इसकी जो वर्ग बनता है ये बनता उसी समान है, लेकिन थोड़ा सा टिल्ट बनता है। इसमें क्या होता है, सारी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ठीक है, सारी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, और इसके जो विकर्ण काटते हैं वो 90 पे काटते हैं। जब 90 पे काटेंगे तो यहाँ पर क्या लग जाएगा बताओ, यहाँ पर पाइथागोरस फिर में लग जाएगी। अब बताओ A B B C C D D A बराबर क्या है, सबका ए है, विकर्ण एक दूसरे को किस पर काटते हैं 90 पे। ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ध्यान रखना है आपको।
ये सारे विकर्ण किस पे काटते हैं, 90 पे काटते हैं, इंपॉर्टेंट है ये चीज़। अब देखो इसकी अगर समचतुर्भुज के क्षेत्रफल की बात करें, समचतुर्भुज क्षेत्रफल क्या होगा, हाफ विकर्णों का गुणनफल, जो विकर्ण होते हैं उनका half D one into D two, D one diagonal हो गया, डी टू डायगोनल हो गया, डी वन बराबर डी टू विकर्ण हो तो जो भुजा होती है तो क्या हो जाएगी, half under root D one square plus D two square, इसकी भुजा हो जाएगी। और अगर एरिया की बात करें, अगर ये वाला एरिया यहाँ पर ना आए किसी कीमत पे तो एल बी लंबाई इंटू चौड़ाई, ये भी इसका एरिया होता है। और पेरीमीटर आप समझ ही गए हो क्या हो जाएगी, फोर ए इसकी पेरीमीटर हो जाएगी, मतलब बाउंड्री चारों तरफ की। तो ये इसके फॉर्मूले रहे। अभी पहला पोर्शन है, अभी क्षेत्रफल के बहुत सारे फॉर्मूले बाकी हैं, मैं सारे को बताऊंगा आपको। तो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताएं, और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके रखें। ठीक है साथियों, धन्यवाद।